Hello friends, welcome to Debiss Creation. आज मैं आप लोग को 34 इंच ब्लाउज़ के बोट नेक डिज़ाइन शेयर करूंगी आप लोग के साथ, जिसका शोल्डर है 7 इंच, आर्म होल है 7.5 इंच और नेक विड्थ लूँगी मैं 4 इंच। लेकिन मैं इसके ऊपर कटिंग नहीं करूँगी, इसके लिए पेपर पेस्टिंग ले ली हूँ, उसके ऊपर मैं कटिंग करूँगी। नेक विड्थ ले ली हूँ 4 इंच, नेक लेंथ 13 इंच। आप लोग इससे कम भी ले सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा सा बैकलेस टाइप का ये वाला डिज़ाइन से लूँगी, ठीक है। उसके बाद फिर इसको चौकोन बॉक्स खींच लूँगी, ऊपर से 3 इंच पे पहले निशान लगाऊंगी, फिर 5 इंच पे निशान लगाऊंगी। तो दोनों जो डब्बा है वो 5-5 इंच के हो गया है और एक डब्बा 3 इंच का। तो ऊपर का बोट नेक का जैसा नॉर्मल शेप है, तो पहले मैं ऐसे इस टाइप का शेप दे दूँगी, उसके बाद आप लोग को आराम से समझाऊँगी। उसके बाद 5 इंच का आधा आधा मैं निशान लगा दूँगी आधा में, तो उसके बाद ऐसे बर्फ़ी शेप दे दूँगी, ठीक है। दोनों डब्बे में ही सेम ऐसे बर्फ़ी शेप दे देना। ऊपर से अब मैं जैसे बोट नेक का शेप रहता है, अच्छा इसके बाद फिर चलिए पहले मैं इसको और एक लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ बाहर का, जिसको मैं कटिंग करूँगी। उसके बाद ये देखिए बोट नेक का ऐसा शेप होता है, लेकिन ऐसा शेप नहीं देना है, ऐसे बर्फ़ी टाइप का शेप दे देना है और फिर हल्का सा गोलाई कर देना है, एकदम सीधा नहीं खींचना है, जैसे नीचे मैं सीधा खींची हूँ उस टाइप का सीधा नहीं खींचना है, ऐसे बर्फ़ी टाइप का शेप दे दे, माने हल्का सा गोलाई शेप दे देना है। उसके बाद कटिंग करूँगी, पहले बाहर बाहर का कटिंग कर लूँगी, उसके बाद अंदर का कटिंग करूँगी। जैसे जैसे शेप है उस हिसाब से कटिंग करना है, वो ड्राइंग के ऊपर से कटिंग कर लेना है, ठीक है। तो चलिए ये मैं कटिंग कर रही हूँ, देखिए कुछ इस तरह से कटिंग करना है। सबसे ऊपर का सीधा नहीं कटिंग करना है, उसको हल्का सा गोलाई शेप देना है। उसके बाद जो बचा हुआ है उसको कटिंग करूँगी। लेकिन ये कटिंग करने से पहले आप लोग याद रखना, थोड़ा पिन अटैच कर लेना, नहीं तो फिर ये निकल जाएगा या तो इधर उधर हो जाएगा कटिंग। उसके बाद बीच का जो है उसको मैं कट कर दी हूँ, कुछ इस तरह जिगजैग पैटर्न का कटिंग आएगा, ऐसा बर्फी टाइप का। ये देखिए दो खंड बनेगा। अब मैं अस्तर कपड़ा ले ले ली हूँ, बीच सेंटर में से 4-4 इंच पे ऊपर से निशान लगा के फिर इसको प्रेस कर ली हूँ। प्रेस करने के बाद ऊपर से मैं सिलाई लगा दी हूँ, जैसे जैसे शेप है उसके ऊपर से सिलाई लगाई हूँ, नहीं तो फिर निकल जाएगा। उसके बाद मेन फैब्रिक के आ, आ, सीधे वाले पार्ट के ऊपर अस्तर कपड़े को रखना है और अस्तर कपड़े के ऊपर रखने के बाद ये जो किनारे से पेपर पेस्टिंग के किनारे से सिलाई लगाना है, इसके ऊपर से सिलाई नहीं लगाना है, एकदम किनारे से सिलाई लगाते जाना है, तो आसानी से ये पीछे तरफ पलट जाता है। जैसे जैसे शेप है उस हिसाब से पूरा सिलाई लगाते जाना है।
ये मेरा सिलाई लगाना कंप्लीट हो गया है। अब मैं कटिंग करूँगी। बीच का जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कटिंग कर लेना है। एक पैर के मार्जिन छोड़ते हुए उस टाइप का उतना ही कपड़ा रखना है और फिर सिलाई लगा कटिंग कर लेना है। कटिंग करने के बाद छोटा छोटा कट लगा दूंगी। सबसे पहले तो कोने कोने में जहाँ भी है उधर कट लगा देना है और उसके बाद पूरा नेक में ही कटिंग कट कर लेना है। उसके बाद फिर ये मैं पीछे तरफ पलटा दूंगी। थोड़ा सा नाखून से प्रेस कर लेने से और अच्छे से पलट जाता है। और ये जो कोना है ये सबको कोई भी नोकीला चीज़ से थोड़ा कोना को निकाल लेना है, सबसे पहले सेट कर लेना है। उसके बाद पहले नेक का डिज़ाइन जो है उसके चारों तरफ से सिलाई लगा लूँगी और सिलाई लगाने के बाद पूरा अस्तर कपड़े के साथ मेन फैब्रिक को अटैच कर लूँगी। तो आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिए। जिन लोग मेरे चैनल पे नए हैं लोग मुझे Subscribe कीजिए, सपोर्ट कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए ये वाला डिज़ाइन कैसा लगा आप लोग को। आप लोग अपने जो कस्टमर हैं उन लोग के ब्लाउज़ में भी ये वाला डिज़ाइन डाल सकते हैं। तो ये बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। जिन लोग थोड़ा बैक ओपन पहनना चाहते हैं, लेकिन उतना भी बैक ओपन नहीं रहेगा, बाद में आप लोग को डिज़ाइन पूरा देखने के बाद समझ में आ जाएगा। तो चलिए ऐसे करके पूरा मैं सिलाई लगा लेना है। ये मेरा पूरा अटैच करना हो गया है मेन फैब्रिक के साथ अस्तर कपड़े को। उसके बाद साइड का जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कटिंग कर लूँगी। नीचे तरफ का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कटिंग नहीं करना है क्योंकि उसको बैक साइड में फोल्ड कर दूँगी, तो अलग से कमर पट्टी की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद ऐसे ये मैं सेंटर से पाँच पाँच इंच की दूरी में ये टक्स डालूँगी और चार इंच की लंबाई में, क्योंकि ये चार चौड़ाई था नेक का जो चौड़ाई था चार इंच, तो इसी कारण से टक्स लगाऊंगी पाँच इंच की दूरी में। ठीक है, ये हो गया है। अब उसके बाद कमर पट्टी को ऐसे नीचे तरफ से फोल्ड कर दूंगी। ये फोल्ड कर दूंगी तो ये तैयार हो जाएगा अलग से, और कमर पट्टी अटैच नहीं करूँगी। ये हो गया है, कुछ इस तरह डिज़ाइन बनेगा। अब ऊपर से जो पैटर्न बनाऊंगी उसके लिए ऐसे सर्कल टाइप का कपड़ा ले ली हूँ। अस्तर कपड़े के ऊपर पहले कटिंग की हूँ, उसके बाद मेन फैब्रिक के ऊपर इसको अटैच करूँगी। चारों तरफ से सिलाई लगा लूँगी सर्कल करके। उसके बाद छोटा छोटा कट लगा दूँगी ताकि आसानी से बैक साइड में फोल्ड हो जाए। फिर ये पीछे से छोटा सा अस्तर कपड़े के ऊपर से छोटा सा कट लगाऊंगी और इसको पलट लूँगी।
धीरे धीरे पलटना है, जितना छोटा हो सके आप लोग कट लगाना, ठीक है। ये पलटना हो गया है। अब इसको हल्का सा प्रेस कर लेना और उसके बाद ऊपर से मैं ये समोसा वाला गोटा पट्टी का जो लेस है उसको अटैच करूँगी चारों तरफ से गोल्डन कलर का। आप लोग कोई भी लेस अटैच कर सकते हैं। ये अटैच करना हो गया है। अब इसको बीच में फोल्ड करूँगी। फोल्ड करने के बाद निशान लगा दूँगी। फिर सुई धागा के मदद से बो बना लूँगी। ये सर्कल बो बन के फिर मेरा रेडी हो जाएगा। ये देखिए, अच्छे से कस के बांधना है तो तभी बो अच्छा फिनिशिंग आता बो में। ये देखिए कितना अच्छा फिनिशिंग आया है। उसके बाद मैं डोरी ले ली हूँ। डोरी में दोनों तरफ से लटकन बनाऊंगी। कपड़े का चौकोन टुकड़ा ले ली हूँ छोटा सा, कुछ इस तरह, और ट्रायंगल शेप करके ऐसे लटकन बना लूँगी। तो ये मेरा लटकन बन के रेडी हो गया है। इस तरह मैं तीन ठोक डोरी तैयार कर लूँगी। नीचे का जो डोरी रहेगा वो थोड़ा सा छोटा रहेगा, बाकी ऊपर का दोनों डोरी थोड़ा लंबा रहेगा। ये देखिए, ये मेरा सभी पैटर्न बन के रेडी हो गया है। अब इसको अटैच करूँगी। तो सबसे पहले ये बीच में कटिंग कर लूँगी। दो ठोक जो बड़ा वाला डोरी सिली हूँ उसको कटिंग कर लेना है और फिर ऊपर से इसको अटैच करूँगी। ये देखिए, इसको अंदर से भी अटैच करना, अटैच कर सकते थे कर, लेकिन इधर मैं आप लोग के समझने की सुविधा के कारण से बाद में अटैच कर रही हूँ। नेक्स्ट टाइम कभी और वीडियो में मैं दिखा दूँगी अंदर में डोरी डाल के कैसे फिटिंग करते हैं, ठीक है। तो चलिए उसको फिर ऐसे नट, नॉट टाइप का बांध देना है, जैसे मैं बांध रही हूँ। ये देखिए, और नीचे का ऐसे डबल फोल्ड कर लेना है और बीच में ऐसे फोल्ड करके पहले सिलाई लगा देना है सुई धागा के मदद से, फिर इसको अटैच करना है। ये देखिए, फिर मैं अटैच कर दूंगी। ये जो बो नट है इसको ऊपर तरफ रखना है और इसके बीच में फिर वो बो को रखना है और सिलाई लगा देना है। उसके बाद मैं गोल्डन कलर का बटन ले ली हूँ, उसको अटैच कर दूँगी, ठीक है। ये सभी में मैं ऐसे रख के फिर अटैच कर लूँगी सुई धागा के मदद से, ठीक है। ये फिर मैं, ये देखिए मेरा अटैच करना हो गया है सभी बो को। तो आप लोग को ये डिज़ाइन अच्छा लगेगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो चलिए मेरा वीडियो रेडी हो गया है और डिज़ाइन भी रेडी हो गया है। तो आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिए। जिन लोग मेरे चैनल पे नए हैं उन लोग मुझे Subscribe कीजिए, सपोर्ट कीजिए। आज के लिए यहाँ तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे नया डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.